गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। जिस चीज़ का आप सभी को वेट था, आपके लिए वो अपडेट लेके आया हूं। hypernation में पिछले दो दिन से रिवार्ड की जो कैलकुलेशन है वो ऊपर नीचे हो रही है, उसके ऊपर क्या अपडेट है, कंपनी क्या बोलती है, और जितना मेरे पास नॉलेज है, चाहे वो पॉजिटिव है चाहे वो नेगेटिव है, तो मेरा ऑलवेज ट्राई रहता है कि जो भी इंफॉर्मेशन मेरे पास आए मैं अपने चैनल पर डाल दूं, ताकि सभी लोग जो मेरे चैनल के साथ जुड़े हैं वो अपडेट रह सकें। तो दोस्तों क्या है आज तक की अपडेट, सारा कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पर मिलती हैं आप बिल्कुल जेन्युइन और फैक्ट बेस्ड न्यूज़। मैं कोई भी कहानी आपको नहीं सुनाने आता जहां पर। तो कोई भी कंपनी है, अगर आपको उसमें इन्वेस्टमेंट करना है तो आप अपनी रिसर्च और एनालिसिस के बेस पर करना, क्योंकि मार्केट में प्रॉफिट और रिस्क दोनों आपके रहेंगे। तो दोस्तों hypernation बहुत बढ़िया वर्क कर रहा है मार्केट में, और पिछले एक दो दिन में आपने देखा होगा मैंने चैनल पर वीडियो डाली थी कि इन्होंने एच एन डी स्टेकिंग भी स्टार्ट कर दिया है, एच डब्ल्यू टी के जो पैकेज हैं वो भी स्टार्ट कर दिए हैं। लेकिन पिछले दो दिन में रिवॉर्ड कम आए हैं, ऐसा मेरा नहीं बहुत सारे लोगों का मानना है। उनके पीछे क्या फैक्ट्स है वो सारा इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों सबसे पहले एक अनाउंसमेंट चल रहा है, जैसे ही आप अपनी hypernation की आईडी को लॉगिन करते हो तो आपको ये एक पॉप मेन्यू आता है जहां पर लिखा है dear citizens of the hypernation, please be aware as an imposters link in circulating on social media in an attempt to steal your personal information and recovery seed phrase. मतलब कि कुछ ऐसा एक पोस्टर है जो सर्कुलेट हो रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, जहां पर आपकी जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है उसको चोरी भी किया जा सकता है। तो आप इसके ऊपर ध्यान मत दीजिए। Always verify the web URLs and do not click into any suspicious links other than the following. तो नीचे जो दो लिंक दिए हैं यही ऑफिशियल लिंक है, www.hypernation.io और h5.hypernation.io space landing. तो जहां पर कुछ लोग आपसे केवाईसी का प्रोसेस मांग रहे हैं कि आपके रिवॉर्ड बढ़ जाएंगे, कुछ लोग ऐसा बोल रहे हैं कि ये रिवॉर्ड एक दिन के लिए अगर आप बढ़ाने हैं तो आप जे फॉर्म फिल कर दो, ऐसे कुछ मार्केट में सर्कुलेट हो रहे हैं पेज, आप उनसे अवेयर रहिए, उनसे दूर रहिए। ओके, अभी चलते हैं नेक्स्ट अपडेट के पर, जहां से आप थोड़ा सा ईजिली अंडरस्टैंड कर पाओगे कि जे हमारे जो रिवॉर्ड हो रहे हैं कम हो रहे हैं उसका रीजन क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि दो दिन पहले कंपनी की तरफ से इन्फॉर्म कर दिया गया था। पहली बात तो ये कि मैं जहां पर कंपनी की तरफ से कोई बात करने नहीं आया। काफी लोगों का ये लगता है कि मैं कोई hypernation को प्रमोट करता हूं, भाई ऐसा नहीं है। जैसे आप लोग hypernation को यूज करते हो अर्निंग के लिए, मैं भी hypernation को एज ए सोर्स यूज करता हूं अर्निंग के लिए, लेकिन जो मेरे पास अपडेट आती है वो आप सबके साथ शेयर कर देता हूं। तो आज कुछ चीजें पॉजिटिव हैं, कुछ चीजें नेगेटिव भी होंगी हमारे लिए, लेकिन वो है क्या, हमें उसके ऊपर क्लैरिटी तो लेना चाहिए। तो वो क्या है दोस्तों, जैसे ही आप अपनी hypernation की आईडी को लॉगिन करते हो, सबसे ऊपर देखो राइट हैंड साइड पर एक मैसेज का आपको नोटिफिकेशन आता है। तो जहां पर दो तरह के आपको नोटिफिकेशन आते हैं, एक आते हैं ट्रांजैक्शन के, जहां पर आपके विड्रॉल डिपॉजिट जो भी आपका लेन देन होता है वो सारा सारा जहां पर आ जाता है। आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन के ऊपर कितने मैंने विड्रॉल लिए हैं, कितने डिपॉजिट किए हैं, सारी के सारी डिटेल। दूसरे में आते हैं सिस्टम की तरफ से अपडेट। तो जहां पर जो एक तीन दिन पहले एक अपडेट आया था वो आप देख सकते हो, commencing fourteen February 2023 Tuesday, सिंगापुर टाइम के अनुसार the daily reward distribution system will release 20% of daily reward directly into users hyper store account for gift card purchase. कि आपकी जो डेली की अर्निंग है, आपकी जो डेली की अर्निंग है, इसको समझना, आपकी जो डेली की अर्निंग है उसमें से 20% जो आपके डेली के रिवॉर्ड आते हैं आपको, वो आपके चले जाएंगे hyperstore में। क्यों? गिफ्ट कार्ड परचेज कर सकते हो आप उन 20% का, तो उनको आप सीधा फ्लिपकार्ट और अमेजोन में यूज़ कर पाओगे। अभी के लिए इंडिया में अमेजोन और फ्लिपकार्ट में ये गिफ्ट कार्ड यूज़ हो जाएंगे, वहाँ पर आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट भी मिलता है, वो भी आपके लिए बेनिफिशियल रहता है। कंपनी आपको जितने भी इसके इकोसिस्टम के पार्ट है उसको यूज़ करने के लिए बोल रही है, चाहे company H N D staking का बोलती है, चाहे कंपनी बोलती है एच डब्ल्यू टी का, चाहे बोलती है जे hyperstore का। तो कंपनी अपने इकोसिस्टम को किसी ना किसी तरह प्रमोट कर रही है और आपके पैसे को, आपकी अर्निंग को डिस्ट्रीब्यूट कर रही है अलग अलग दायरों में। अब इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद जैसे ही 14 फरवरी थी था सिंगापुर टाइम के अनुसार, हमारे जहां पर 15 फरवरी को हमारे जो रिवॉर्ड आए वो कैसे आए वो आपको दिखाता हूं। हम गए अपने नेशन में, नेशन में जाकर जब हम डेली के रिवॉर्ड देखेंगे तो जो मैंने एक ऐसी आईडी पिक की है जिसके नीचे एक भी बंदा डाउन में नहीं है, ताकि आप थोड़ा सा क्लियर समझ पाओ, आप अंडरस्टैंड करना आपके लिए ईजी हो जाए। तो हम जाएंगे जहां पर ऑर्डर के ऊपर। सबसे पहले आप ऑर्डर के ऊपर जाओ जहां पर, और आपको दिखाना चाहता हूं कि कितने पैकेज हैं इस आईडी में। आप देखिए 23 रीबाय हैं, 3 एक्टिव पैकेज हैं सोशल वेलफेयर के 1200 वाले, और 6 एक्टिव पैकेज हैं ऑक्यूपेशनल वेलफेयर के 400 वाले। तो आप इसका टोटल कर लोगे तो लगभग लगभग ये बन जाएगा 2400, 3600 और 1150। मैं कैलकुलेट करके दिखा देता हूं आपको। 2400 प्लस 3600 प्लस 1150, तो 7000 डॉलर के आसपास की ये आईडी है। आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन के ऊपर। और इसके ऊपर जो रिवॉर्ड आ रहे थे पहले कितने आ रहे थे वो अभी आपको शेयर करता हूं। आप जाइए एच एन डी में, जहां पर आप देखिए थोड़ा सा 2 दिन पहले आप देखिए जहां पर इसको 50.05, 50.05, 50.05, 50.05 के डेली के रिवॉर्ड आ रहे थे, और इसके नीचे कोई भी कम्युनिटी का आपको लेवल का इनकम नहीं दिखाई दे रहा, सिटीजन रेफरल रिवॉर्ड जिसको हम बोलते हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा जाएंगे, जहां पर इन भाई साहब ने 400 डॉलर का ये एक विड्रॉ लिया, ठीक है, एच एन डी का। उसके बाद आप देखिए 15 और 16 को इनके 40.04 आए, 40.04। अब 20% जहां से जो थे वो डिटेक्ट होने लग गए। जहां पर जो 20% कम हुए हैं वो कहां गए? पहली बात तो ये कि क्या हमारे रिवॉर्ड कम हुए हैं? हाँ, जहां पर देखने से पता चलता है कि 50 से कम हो गए 40, ठीक है। अब वो 10 गए कहां पर, ठीक है, तो वो 10 देखने के लिए हम कहां पर जाएंगे? हम जाएंगे वापस जहां से होम में जाकर hyperstore में।
तो जहां पर आप देखिए दो दिन का उनका कम हुआ था, दस दस बीस डॉलर उनको जहां पर आ गए। अब जहां से वो क्या कर सकते हैं, आपको क्या करना है, आपको ऑल कंट्री पर जाकर जहां पर सेलेक्ट करना है इंडिया, इंडिया, और इंडिया में आप देखिए अमेजॉन और फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट अभी आउट ऑफ स्टॉक आ रहा है, वो आजकल में फिर से एक बार रीजनरेट हो जाएगा। तो अमेजॉन के ऊपर जाकर या फ्लिपकार्ट के ऊपर जाकर आप इस बीस डॉलर का कोई भी एक कूपन परचेज कर सकते हो, वो कूपन आप फ्लिपकार्ट या अमेजॉन में यूज़ कर सकते हो। तो वहां से आपका बीस परसेंट जहां से निकलता रहेगा और बाकी का जो हम बात करते हैं, बाकी का जो अस्सी परसेंट आ रहा है जहां पर, वो हमें जहां पर रिवॉर्ड में आ रहा है। तो ये एक आईडी इसलिए मैंने पिक की कि आपको थोड़ा सा जहां पर अंडरस्टैंड करने में ईजी रहे। अब एक दूसरी आईडी आपके साथ शेयर करता हूं कि कुछ लोग इसके साथ एग्री नहीं होंगे कि भाई डेली रिवॉर्ड तो चलो हम समझते हैं कि बीस परसेंट कम हो गया, बाकी हमारा क्यों कम हुआ, सिटीजन रेफरल रिवॉर्ड वो क्यों कम हुआ। तो उसके लिए एक दूसरी आईडी के ऊपर लिख के चलता हूं आपको। तो अभी ये एक दूसरी आईडी है जहां पर आपको नीचे टीम भी दिखाई देगी और कितना कम हुआ है वो पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं। जहां पर जो अभी तक मेरे को समझ आ रहा है वही चीज़ आपके पास शेयर कर रहा हूं। हो सकता है इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो, हो सकता है कि जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है आगे जाकर उसमें कुछ अपडेट भी आ जाए, क्योंकि नोड मेंबर की तरफ से अभी तक कोई अपडेट नहीं आया। नोड मेंबर बोल रहे हैं कि आप थोड़ा सा वेट कीजिए, इसके ऊपर क्लैरिटी आने दीजिए, ओके। लेकिन फिर भी जितना मेरे पास इन्फॉर्मेशन है, मेरे को बहुत सारे कॉल्स, बहुत सारे क्वेरीज आ रहे थे और जितना इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको समझाने का ट्राई कर रहा हूँ कि ऐसा ऐसा हो सकता है। जब किसी के रिवॉर्ड कम होंगे तो वो ऑटोमेटिकली नेगेटिव ही होगा भाई, ये तो सिंपल सी बात है। हम किसी भी कंपनी की साइड नहीं लेते जहां पर जब आपके पचास में से चालीस हो जाएंगे तो आप तो नेगेटिव ही होंगे, लेकिन वो चालीस हुए क्यों और वो बाकी के दस गए कहां पर, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब बात करते हैं सिटीजन रेफरल रिवॉर्ड की। आप देखिए जहां पर इस आईडी की बात करते हैं तो थोड़ा सा डाउन में चलता हूं, आपको लिए चलता हूं। तो इस आईडी को आप देखो कितने आ रहे थे सिटीजन रेफरल रिवॉर्ड वन थर्टी सिक्स और कम्युनिटी रिवॉर्ड जो आते हैं, क्योंकि ये we one level की आईडी है तो जहां पर कम्युनिटी रिवॉर्ड भी आते हैं और डेली रिवॉर्ड भी आते हैं। आप नीचे देखो एट पॉइंट फोर, जहां पर एट पॉइंट फोर डेली रिवॉर्ड आ रहे हैं, एट पॉइंट फोर से आप देखो जब डेली रिवॉर्ड है जहां पर सिक्स पॉइंट सेवन टू हो गए, तो जहां पर बीस परसेंट कम हुआ वो तो हमें समझ आ गया, ठीक है ना। एट पॉइंट फोर से सिक्स पॉइंट सेवन टू आपने कैसे निकालना है बीस परसेंट, बहुत ही आसान है। एट पॉइंट फोर को कैलकुलेटर में जाओ, एट पॉइंट फोर को डिवाइड कर दो फाइव के साथ वन पॉइंट सिक्स एट, तो एट पॉइंट फोर से माइनस कर दो वन पॉइंट सिक्स एट, तो रह गया सिक्स पॉइंट सेवन टू। तो आप देखो जहां पर कितने आए हैं सिक्स पॉइंट सेवन टू, ओके। तो बीस परसेंट से कम हो गए। उसके बाद आप देखिए जे तो बीस परसेंट हमें समझ आया कि डेली रिवॉर्ड जो बीस परसेंट है वो मेरा कहां पर चला गया, hyperstore में चला गया, मैंने आपको दिखा भी दिया। अब ये जो सिटीजन रेफरल रिवॉर्ड थे वन थर्टी सिक्स आ रहे थे, जे जहां पर कितने हो गए एटी फोर।
तो ये क्या हुआ भाई, इतनी ज़्यादा कम। उसका रीजन मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मेरे को 136 आ रहे हैं ना भाई, वो नीचे से जो मेरी टीम की डेली की अर्निंग है वहां से आ रहे थे। अब जब किसी बंदे की डेली की अर्निंग अगर मेरी 20% कम हुई है जे वाली, तो बाकी सब जितनी डाउन में टीम है उन सब की 20% अर्निंग जो है कम हो गई। तो जब 20% अर्निंग कम हो गई तो जो मेरे को उनका रिवॉर्ड आ रहा था वो भी कम हो गया, तो जे मेरा रिवॉर्ड जे भी कम हो गया। तो मेरे जो जे डेली रिवॉर्ड थे वो तो मेरे को hyperstore में मिल जाएंगे, लेकिन जे जो 136 से 84 अगर हम देखें तो 136 माइनस 84, तो जे जो 52 डॉलर, ओके, ये जो 52 डॉलर है वो कहां पर गए, वो मेरे को जहां पर नहीं मिल रहे। जे एक जो है मेरी रिवॉर्ड में कमी है। अब जे जो 52 मेरे को नहीं मिल रहे वो कब तक नहीं मिलेंगे, जहां हो सकता है नहीं भी मिले, इसके ऊपर भी थोड़ा सा क्लैरिटी आना बाकी है। उसका रीजन क्या है, मैंने आपको बता दिया कि जब आपके डेली रिवॉर्ड, आपकी टीम के डेली रिवॉर्ड कम होंगे तो आपको ऊपर जो 20% आ रहा है वो भी कम होगा। तो जहां पर ये देख सकते हो आप, आज उसके बाद एक और अपडेट दिखा देता हूं आपको, एक और चीज, क्योंकि मेरा काम है एक एक चीज आपके साथ क्लियर करना। आज के सिटीजन रिवॉर्ड कितने आए हैं मेरे को, सिटीजन रेफर रिवॉर्ड 78, कल कितने आए थे 84, तो आज कल से और छह डॉलर कम हो गए। अब इसके ऊपर क्या क्लैरिटी है, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, कंपनी जैसे ही अपडेट देगी हम आपके साथ एक जूम सेशन के थ्रू जहां आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो दोस्तों जे कम थे, दो तरह का रिवॉर्ड था हमारा, एक डेली रिवॉर्ड एक सिटीजन रेफर रिवॉर्ड। तो दोनों में जो कमी आई है, डेली रिवॉर्ड का तो सीधा सीधा फंडा है कि आपके hyperstore में जा रहे हैं, लेकिन सिटीजन रेफर रिवॉर्ड जो है वो आपके जो कम हुए हैं वो अभी हमें लॉस दिखाई दे रहा है। आने वाले दिनों में कंपनी इसके ऊपर कोई अपडेट देती है या नहीं देती है, उसके लिए हमें वेट करना पड़ेगा। तो होप आज की वीडियो से आप सबको थोड़ी सी क्लैरिटी जरूर आई होगी। फिर भी अगर कोई पॉजिटिव या कोई नेगेटिव कोई भी न्यूज आती है तो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, इसलिए मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो अच्छा लगे लाइक और शेयर करना मत भूलना। Thank you.